चलिए दोस्तों, बात करने वाले हैं Vodafone Idea के बारे में। आपको बताना चाहूँगा कि आज एक इंपॉर्टेंट डे है और ये कंपनी पेश करने वाली है अपने क्वार्टर टू के रिजल्ट्स। तो नतीजों के अंदर इस बार किस तरीके का एक्शन देखने को मिल सकता है और क्या अनुमानित आंकड़े निकल कर आए हैं, एनालिस्ट का क्या अनुमान है इस कंपनी के बारे में, शेयर के अंदर कितना रुझान हमें अब आगे देखने को मिल सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको बताना चाहूँ कि इस बार इस कंपनी का ए आर पी यू यानी कि जो प्रति कस्टमर आय है उसके अंदर हम लोग को वृद्धि देखने को मिल सकती है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। अब देखिए, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि जिस तरीके से लॉस मेकिंग ये कंपनी रही है अब तक, लगातार जिस तरीके से रुझान देखने को मिला, जब भी कभी इस कंपनी के नतीजे डिक्लेयर होते हैं तो हर बार हम लोग को लॉस ही देखने को मिलता है। तो इस बार किस तरीके का एक्शन देखने को मिलेगा, क्या वापस से लॉस मेकिंग ये कंपनी बनती हुई नजर आएगी या फिर इसके अंदर कुछ सुधार हम लोग को देखने को मिल सकता है। एक पॉजिटिव संकेत यहाँ से निकल कर आए हैं कि इस बार ए आर पी यू के अंदर अच्छा खासा माहौल बनता हुआ नजर आए, प्रति कस्टमर आय बढ़ती हुई नजर आए। देखिए, कोई भी अगर टेलीकॉम सेक्टर से बिलोंग करती है कंपनी, अगर कस्टमर बेस मजबूत होता हुआ नजर आता है तो कहीं ना कहीं कंपनी के जो बिजनेस है उसके अंदर हम लोग को मजबूती देखने को मिलती है, नतीजों पर प्रभाव पड़ता हुआ नजर आता है। अब देखिए, आगे मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर सेंसेक्स की बात करते हैं तो पिछले छः महीने में लगभग बाईस परसेंट की तेज़ी हम लोग को देखने को मिली, लेकिन अगर स्टॉक की बात करें तो उठापटक जरूर देखने को मिली है। शेयर ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आया, उसके बाद अच्छी खासी गिरावट भी देखने को मिली। ओवरऑल अगर देखें तो पच्चीस परसेंट का मूवमेंट हमें स्टॉक के अंदर देखने को मिला। अब देखिए, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि बाजार के जो ब्रोकरेजेज हैं, दिग्गज हैं, उनकी तरफ से किस तरीके का स्टेटमेंट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की तरफ से बयान आया है और इन्होंने जो यहाँ पे स्टेटमेंट दिया है अपना, तो इस बार ए आर पी यू के अंदर अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल सकती है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। ओवरऑल देखा जाए तो जिस तरीके से टैरिफ हाइक हमें देखने को मिले थे टू जी के अंदर, तो ओवरऑल पोस्टपेड सेगमेंट के अंदर भी अच्छा खासा रुझान देखने को मिला है। देखिए, इस कंपनी के अंदर इस बार जो रेवेन्यू है वो हम लोगों को बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। तो टू पॉइंट वन परसेंट की तेजी इसके अंदर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखने को मिल सकती है, नौ हज़ार तीन सौ सैंतालीस करोड़ के आसपास निकल कर आ सकता है। और अगर बात करते हैं पिछले वाले क्वार्टर की तो नौ हज़ार एक सौ बावन करोड़ के आसपास ये वैल्यू निकल कर आई थी, तो वहाँ से तेजी का माहौल बनता हुआ नजर आया। और अगर ईबिटा की बात करें तो तीन हज़ार आठ सौ चालीस करोड़ के आसपास दिखाई दे सकता है। देखिए, ज़बरदस्त रिकवरी देखने को मिल रही है ए आर पी यू के अंदर, थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट की तेजी आपको इसके अंदर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखने को मिल सकती है। इसी तरीके से अगर बात करते हैं दोस्तों कंपनी के मार्जिन के बारे में, तो मार्जिन के अंदर हम लोग को उछाल देखने को मिल सकता है और इस बार sixty basis points quarter on quarter basis पे उछाल के साथ में दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अगर बात करते हैं प्रॉफिट ओवरऑल लॉस की, तो यहाँ पे नेट लॉस देखने को मिल रहा है, कंपनी को लॉस होता हुआ नजर आ सकता है सात हज़ार चार सौ उनतालीस करोड़ के आसपास। देखिए, बात करते हैं अगले एनालिस्ट के बारे में, तो अमिक्या ग्लोबल की तरफ से किस तरीके के स्टेटमेंट देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे इन्होंने बताया है कि रेवेन्यू लगभग टू पॉइंट फाइव परसेंट के साथ में हम लोग को बढ़ता हुआ नजर आएगा, लेकिन तेरह percent year on year basis पे इसके अंदर गिरावट देखने को मिल सकती है, जो कि लगभग नौ हज़ार तीन सौ इक्यासी करोड़ के आसपास निकल कर आ सकता है।
और अगर पिछले वाला क्वार्टर देखें तो नौ हज़ार एक सौ बावन करोड़, और अगर पिछले साल की बात करते हैं तो लगभग दस हज़ार सात सौ इक्यानवे करोड़ के आसपास हम लोग को दिखाई दे रहा था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे गिरावट के साथ में, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे बढ़त के साथ में ये निकल कर आ सकता है। इसी तरीके से अगर बात करते हैं दोस्तों कंपनी के एआरपीयू के बारे में, तो एआरपीयू के अंदर ये भी यही बताते हुए नजर आ रहे हैं कि जंप देखने को मिल सकती है। लगभग सिक्स परसेंट की जंप आपको एआरपीयू के अंदर इस वाले क्वार्टर में देखने को मिलेगी। अब देखिए बात करते हैं प्रॉफिट या फिर लॉस की, तो लगभग सात हज़ार पाँच सौ सत्ताईस करोड़ का लॉस इस बार ये कंपनी रिपोर्ट करती हुई नजर आएगी। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर Q one F I twenty two की बात करें तो लगभग सात हज़ार तीन सौ उन्नीस करोड़ का लॉस था। और यहाँ पे अगर बात करते हैं पिछले साल की, यानी कि सेम क्वार्टर पिछले साल सात हज़ार दो सौ अट्ठारह करोड़ के आसपास, तो लॉस जो है ईयर ऑन ईयर बेसिस भी बढ़ता हुआ नजर आएगा और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस भी इसके अंदर हम लोग को लॉस देखने को मिलने वाला है। अब देखिए बात करते हैं अगले एनालिस्ट के बारे में, तो यस सिक्योरिटीज़ की तरफ से यहाँ पे किस तरीके के स्टेटमेंट देखने को मिल रहे हैं। तो इन्होंने बताया है कि जो ये जो क्वार्टर रहा है इसके अंदर काफ़ी सारे सब्सक्राइबर गए हैं, तो कहीं ना कहीं ग्रोथ के अंदर हम लोग को डिस्टर्बेंस देखने को मिलेगा। लेकिन अगर एआरपीयू की बात करते हैं तो लगभग चार परसेंट के आसपास हम लोग को यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिल सकती है। अभी जिस तरीके से माइग्रेशन टू जी से फोर जी के अंदर देखने को मिला था, तो हलचल तो देखने को मिलेगी, ओवरऑल कस्टमर बेस तो कंपनी का मजबूत होता हुआ ही नजर आ रहा है। लेकिन अगर प्रॉफिट की बात करते हैं तो प्रॉफिट के अंदर हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है, चाहे कोई सा भी ब्रोकरेज हो, उनके रडार पर इस समय यही है कि स्टॉक के अंदर इस समय हम लोग को जो प्रॉफिट है, कंपनी का प्रॉफिट है, वो गिरता हुआ नजर आ सकता है। लेकिन जो बाकी के सेगमेंट हैं उसके अंदर मजबूती देखने को मिल सकती है, जैसे कि रेवेन्यू या फिर एआरपीयू की बात करें तो उसके अंदर तेजी का माहौल बनता हुआ नजर आएगा। ईबीटा मार्जिन के अंदर भी अच्छा खासा उछाल देखने को मिल सकता है। अब देखिए share price की बात करते हैं तो लगभग नौ रुपये नब्बे पैसे के आसपास ये स्टॉक कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। आपको बताना चाहूँगा कि पिछले एक महीने में लगभग सात परसेंट की गिरावट आपको इसके अंदर देखने को मिली। पिछले छः महीने की बात करते हैं तो ओवरऑल लगभग बारह परसेंट की तेजी देखने को मिल रही है और ये शेयर काफ़ी नीचे चला गया था, लगभग पाँच साढ़े पाँच रुपये के आसपास। वहाँ से इसके अंदर जो उछाल बना है वहाँ से अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला और नाइन्टी परसेंट से भी ज़्यादा के रिटर्न इसके अंदर बनते नजर आए हैं। तो बीच-बीच में इसके अंदर जो एक्शन हम लोग को देखने को मिला है, उतार चढ़ाव देखने को मिले हैं। तो अब एक इंपॉर्टेंट सेशन आ चुका है जब इस कंपनी के नतीजे डिक्लेयर होंगे तो बड़ी हलचल अब इस शेयर के अंदर आगे आने वाले ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल सकती है। दोस्तों अगर आप नए हैं, Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर Demat Account ओपन करा सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.